Hello friends, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं जंतुओं में पोषण के बारे में। पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को जंतुओं में पोषण से संबंधित कुछ पॉइंट्स बताया था और जो शेष रह गए हैं उसके बारे में मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर लीजिए, या नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिए, उसमें आपको लिंक मिल जाएगा। पहले आप उसको देख लीजिए, उसके बाद इसको कंटिन्यू कीजिएगा, क्योंकि मैंने उसमें बहुत सारी बातें बताई हैं पोषण से संबंधित। तो चलिए आज कंटिन्यू करते हैं। पिछले वीडियो में हम लोग ग्रास नली तक पढ़ चुके थे, इस वीडियो में हम लोग amasay से आगे कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि हमारा जो आहार नाल है, जिस नाल से भोजन आगे की ओर बढ़ता है और पचता है, उसमें सबसे पहला भाग था हमारा मुख गुहा। उसके बाद हमने पढ़ा था ग्रसनी के बारे में, फिर पढ़ा था ग्रास नली के बारे में, और ग्रास नली के बाद जो आहार नाल का भाग आता है वो आता है amasay। तो चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं amasay से संबंधित। देखो, amasay की अगर बात करें तो amasay जो है हमारे शरीर में चौड़ी थैली जैसी रचना होती है। ठीक है, और amasay ही एकमात्र ऐसा आहार नाल का पार्ट है जहां भोजन लगभग चार घंटे तक रहता है। यानी कि आहार नाल के जितने भी पार्ट्स हैं उन सभी पार्ट्स में सबसे ज़्यादा देर तक अगर भोजन कहीं रहता है तो वो कहाँ रहता है? आहार नाल में। कितने देर तक रहता है? चार घंटे तक रहता है। ठीक है, अब देखिए amasay जो होता है वह तीन भाग में डिवाइड होता है। ठीक है, कौन कौन सा वो भाग है चलिए जानते हैं। amasay का सबसे पहला भाग जो होता है उसे कार्डियक कहते हैं, मध्य का भाग फुंडिक कहलाता है और अंतिम का भाग क्या कहलाता है? पाइलोरिक कहलाता है। ठीक है, तो ये जो तीनों प्रकार की, ये जो तीनों पार्ट हैं, इन सभी पार्ट से अलग-अलग प्रकार के एंजाइम सेक्रेट होते हैं जो कि भोजन को पचाने में मदद करते हैं। अब देखो, amasay का जो भीतरी दीवार होता है वो जगह-जगह अंदर की ओर धंसा होता है और धंसे होने के कारण ये एक ग्रंथि के जैसा स्ट्रक्चर बनाता है और इस ग्रंथि को कहा जाता है जठर ग्रंथि। ठीक है, क्या कहा जाता है? जठर ग्रंथि कहा जाता है। और ये जठर ग्रंथि जो होता है वह तीन प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर के बना होता है, श्लेष्मा या म्यूकस कोशिका से, ठीक है, अम्लजन या भित्ति कोशिका से, या मुख्य या जाइमोजिन कोशिका से। ये तीन प्रकार की कोशिकाएं होती हैं और तीनों प्रकार की कोशिकाएं जो है वह जठर रस का स्राव करती है। या आप ऐसे कह लो कि जो तीनों प्रकार की कोशिकाएं होती हैं इनसे मिलकर के बना होता है जठर ग्रंथि, और जठर ग्रंथि से सेक्रेट होता है जठर रस। ठीक है, इतना याद रहेगा। अब एक चीज़ और मैं बताता हूँ कि amasay जो होता है उससे सेक्रेट होता है एक हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एच सी एल जिसको कहते हैं, और उसी को म्यूटेरिक एसिड कहा जाता है। मैक्सिमम लोगों को ये नहीं पता होता है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड को ही म्यूटेरिक एसिड कहा जाता है, तो आप याद रखना हाइड्रोक्लोरिक एसिड को ही क्या कहा जाता है? म्यूटेरिक एसिड कहा जाता है, जो कि कहाँ से स्रावित होता है?
amasay से स्रावित होता है। ये क्या करता है? भोजन को पचाता है और भोजन के साथ जितने भी कीटाणु आते हैं उनको मारने का काम करता है। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का काम क्या है? भोजन को पचाना और भोजन के साथ आए कीटाणुओं को नष्ट करना। आपने कभी कभार देखा होगा किसी किसी को पेट में घाव हो जाता है, जिस घाव को अल्सर कहा जाता है। यानी कहने का मतलब ये हो गया कि देखो, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तो पचाता है भोजन को, लेकिन अगर आपके amasay में भोजन नहीं होगा तो क्या करेगा? हाइड्रोक्लोरिक एसिड amasay की दीवार पर ही इफेक्ट डालेगा। इसीलिए कहा जाता है कि भूखे नहीं रहना चाहिए, है ना। भूखे रहोगे तो क्या होगा, हमारा जो टाइम शेड्यूल है उसके हिसाब से हाइड्रोक्लोरिक एसिड सेक्रेट होगा, उसको भोजन नहीं मिलेगा तो जो amasay का जो भीतरी दीवार होता है उसको वो क्षतिग्रस्त करना चालू करेगा, और क्षतिग्रस्त करेगा तो उसमें घाव हो जाएगा, और इसी घाव को क्या कहा जाता है? अल्सर या फिर पेप्टिक अल्सर कहा जाता है। तो कोशिश करना आज के बाद भूखे नहीं रहने का, क्योंकि भूखे रहोगे तो हो सकता है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड के प्रभाव के वजह से आपका जो amasay का भीतरी दीवार है उसमें घाव हो जाए और आपको परेशानी हो। क्लियर हो गया? तो ये था amasay से संबंधित सारा पॉइंट। अब आगे चलते हैं हम लोग। हमारा जो अगला टॉपिक है वो है अग्नाशय के बारे में। तो अग्नाशय क्या है? अग्नाशय हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथि है, क्योंकि ये जो ग्रंथि है यह मिश्रित ग्रंथि है। मिश्रित ग्रंथि किसे कहा जाता है? तो देखो, ग्रंथि का मतलब होता है हमारे शरीर में पाए जाने वाला एक ऐसा पोटली, ऐसा स्ट्रक्चर, ऐसा संरचना जिससे कि रसायन स्रावित होता हो। अब देखो, रसायन अगर ग्रंथि के बाहर सेक्रेट होता है तो उस रसायन को कहते हैं एंजाइम, और यदि ग्रंथि के अंदर सेक्रेट होता हो तो उसे कहते हैं हार्मोन। ठीक है, तो हमारे शरीर में बहुत सारे ऐसे ग्रंथि हैं जो सिर्फ और सिर्फ हार्मोन सेक्रेट करते हैं, और बहुत सारे ऐसे ग्रंथि हैं जो सिर्फ और सिर्फ एंजाइम सेक्रेट करते हैं। लेकिन अग्नाशय जो है यह दोनों सेक्रेट करता है, इसीलिए इसे कहा जाता है मिश्रित ग्रंथि। ठीक है, याद रहेगा, अग्नाशय जो है मिश्रित ग्रंथि है, यह एंजाइम के साथ साथ हार्मोन को भी सेक्रेट करता है। तो हार्मोन का काम क्या होता है? हमारे शरीर के वृद्धि और विकास में मदद करना, और एंजाइम का काम क्या होता है? भोजन को पचाना। ठीक है, तो अग्नाशय से एंजाइम सेक्रेट होता है जो कि भोजन को पचाने में मदद करता है। अब देखो, अग्नाशय चूँकि आहार नाल का भाग नहीं है, pachan tantra का भाग है, अग्नाशय में भोजन जाता नहीं है, तो फिर अग्नाशय से जो एंजाइम सेक्रेट होते हैं वो कैसे पाचन में मदद करेंगे? तो देखो, अग्नाशय से एक नली निकली होती है जो छोटी आंत का जो अग्रभाग होता है ग्रहणी, उसमें जाकर के कनेक्ट रहता है। ठीक है, यानी यूँ कह लीजिए कि ग्रहणी जो होता है, ग्रहणी amasay से कनेक्ट होता है। जो भी एंजाइम अग्नाशय में बनता है वह ग्रहणी में आता है, यानी छोटी आंत के पहले भाग में आता है, और उसके मदद से छोटी आंत में भोजन का पाचन होता है। ठीक है, तो अग्नाशय से कौन कौन से हार्मोन स्रावित होते हैं? ट्रिप्सिन होता है, इमाइलेज इमाइलेज होता है, लाइपेज होता है, न्यूक्लिएज होता है। ये सब याद रखोगे। मैंने क्या क्या कहा? Trypsin, amylase, lipase, nuclease. Enzyme से संबंधित ये चीज़ जरूर याद रखना क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखो एक चीज़ और याद रखना कि हमारे मुख गुहा में लार ग्रंथि भी पाई जाती है। मैंने शायद मिस कर दिया होगा, मैं भी बता दे रहा हूँ। लार ग्रंथि जो होती है हमारे मुख गुहा में तीन जोड़ी पाई जाती है। पैरोटिड लार ग्रंथि, सबमैंडिबुलर लार ग्रंथि, सबलिंगुअल लार ग्रंथि। इन लार ग्रंथि से भी क्या होता है, लार सेक्रेट होता है और भोजन को पचाता है। तो लार ग्रंथि से जो एंजाइम सेक्रेट होता है उसमें टाइलिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। एग्जाम में पूछता है कि हमारे लार ग्रंथि से कौन सा एंजाइम सेक्रेट होता है, तो याद रखना है टाइलिन एंजाइम स्रावित होता है जो भोजन को पचाता है। ठीक है, तो एक तो आप लार ग्रंथि का याद रखोगे और दूसरा किसका याद रखोगे, अग्न्याशय का याद रखोगे। लार ग्रंथि से टाइलिन, अग्नाशय से amylase, lipase, trypsin, nuclease. Clear हो गया। तो amasay, अब देखो amasay से जो एंजाइम सेक्रेट होंगे वो किसको पचाएगा, तो amasay से जो एंजाइम सेक्रेट होते हैं वो जनरली पचाता है किसको है, वसा को पचाता है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलो अब हम लोग आगे आते हैं, यकृत देखते हैं। हमारा जो अगला पार्ट है वो है यकृत, यानी जिसको इंग्लिश में हम लोग लीवर कहते हैं। हमारे शरीर में जितनी भी ग्रंथियां उन सभी ग्रंथियों में सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो कौन है, लीवर है। ठीक है, और इसका जो भार होता है लगभग डेढ़ के जी के करीब होता है, वन पॉइंट फाइव के जी के करीब होता है, और ये सबसे बड़ा ग्रंथि है हमारे शरीर का। तो यकृत के बारे में याद रखना, यकृत ऐसी कोशिकाओं से बना होता है जिनमें पुनरुद्भवन की क्षमता होती है। मीन्स अगर यकृत अगर क्षतिग्रस्त भी हो जाए तो फिर से यकृत जो होगा वो डेवलप कर सकता है। ठीक है, हमारे शरीर में जितने हमारे शरीर जो बना है वह अलग-अलग प्रकार की कोशिकाओं से बना होता है। ठीक है, तो हमारे शरीर में जो कोशिकाएं होती है उनमें विभाजन की क्षमता पाई जाती है, लेकिन और जो होल बॉडी है उसमें जो कोशिकाएं होती हैं उसमें एक विशेष समय तक ही विभाजन होता है, लेकिन यकृत जो होता है उनकी कोशिकाएं हमेशा विभाजित होती है, जिसके वजह से अगर यकृत क्षतिग्रस्त भी हो जाता है तो वो फिर से डेवलप कर लेता है। लेकिन हमारा जो ब्रेन का सेल होता है, है ना, उनमें विभाजन नहीं पाया जाता है। अगर उनका सेल मरा तो फिर मर गया, दोबारा फिर रिजनरेट नहीं होगा वो। ठीक है, तो समझ में आ गया, यकृत जो है हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। ठीक है, और इससे कौन सा एंजाइम स्रावित होता है, तो इससे स्रावित होता है आपका पित्तरस। ठीक है, पित्तरस स्रावित होता है, लेकिन ये जो पित्तरस है वो जाकर के संचित हो जाता है पित्ताशय नामक ग्रंथि में।
जो हल्के पीले रंग की ग्रंथि होती है, amasay के ऊपर फैला होता है, ठीक है। तो ये जो पित्ताशय है पित्त रस को संचित रखता है। अब पित्त रस की बात कर लें तो पित्त रस क्षारीय प्रकृति का होता है, सात दशमलव सात इसका पीएच मान होता है। ये वसा का पायसीकरण एवं इमल्सीकरण करता है। आप ऐसे समझ लो कि वसा को तोड़ने का काम करता है। समझ में आ गया? तो ये हो गया आपका यकृत के बारे में। अब देखो यहाँ से जितने भी एंजाइम सेक्रेट होते हैं, चाहे यकृत से हो चाहे अग्नाशय से हो, ये सारा का सारा एंजाइम कहाँ जा कर के भोजन को पचाता है? तो छोटी आंत में जा कर के पचाता है। तो बात करते हैं छोटी आंत के बारे में। छोटी आंत हमारे आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। मैंने बताया था आहार नाल आठ से दस मीटर का होता है, जिसमें से सबसे लंबा भाग छोटी आंत का होता है। और ये मनुष्य में अगर बात करें तो ये छः मीटर का होता है। अलग अलग जीवों में अलग अलग प्रकार, अलग अलग लंबाई का छोटी आंत होता है। और छोटी आंत की लंबाई जो होती है वो निर्भर करती है भोजन के प्रकार के ऊपर। यदि आप शाकाहारी हैं तो आप में छोटी आंत की लंबाई अधिक होगी, और यदि आप मांसाहारी हैं तो आप में छोटी आंत की लंबाई कम होगी। अब बात आती है ऐसा क्यों? तो देखो होता क्या है कि अगर कोई भी जीव सिर्फ और सिर्फ साग सब्जी खाता है तो आपको पता होगा साग सब्जी यानी पेड़ पौधे, पेड़ पौधे में पाया जाता है सेल्यूलोज, और सेल्यूलोज का पाचन बड़ा मुश्किल है बॉस। तो सेल्यूलोज को पचाने के लिए क्या होता है, छोटे आंत की लंबाई इंक्रीज कर जाती है। इसीलिए जितने भी शाकाहारी जीव होते हैं उनमें छोटी आंत की लंबाई अधिक होती है और मांसाहारी जीवों में छोटी आंत की लंबाई कम होती है, ठीक है। तो अभी तक जो भी भोजन का पाचन का प्रोसेस हो रहा था सभी अंगों में मुख से लेकर के छोटी आंत तक, यहीं तक होती है। छोटी आंत में आने के बाद भोजन का पाचन फुल्ली कंप्लीटेड हो जाता है। इसके बाद जो भोजन आगे बढ़ता है तो भोजन का पाचन नहीं होता है, यानी हम यूँ कह लें कि छोटी आंत में ही भोजन का पाचन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अब बात कर लें छोटी आंत का, तो छोटी आंत का मैंने पहला भाग बताया था ग्रहणी, मध्य का भाग जेजुनम और लास्ट का भाग जो होता है वो इलियम होता है। छोटी आंत भी तीन भाग में डिवाइड हो गया, पहला भाग ग्रहणी, दूसरा भाग कौन सा जेजुनम और अंतिम भाग इलियम। ये जो इलियम होता है, इलियम का एक और अन्य स्ट्रक्चर होता है, इलियम का विलाई, ठीक है। इलियम के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनका उनको कहा जाता है विलाई। ये क्या करता है, हमारे शरीर में जितने भी भोजन का पाचन होता है उनका अवशोषण करके ब्लड को देता है और ब्लड इन अवशोषित खाद्य पदार्थ को शरीर के सभी भागों में सर्कुलेट कर देता है। यानी जो पचा हुआ भोजन है वह इलियम के विलाई के द्वारा अवशोषित होकर के शरीर के सभी भागों में ट्रांसपोर्ट हो जाता है। अब बच गया अपचा भोजन, तो ये जो अपचा भोजन है ये फिर से मूव करेगा छोटी आंत से कहाँ, बड़ी आंत की ओर। अब बड़ी आंत क्या करेगा, जो भी आ, उस अपचे भोजन में जल की मात्रा होगी उसको अवशोषित कर लेगी।
ठीक है, जल की मात्रा जैसे ही अवशोषित हो जाएगी तो जो अपचा भोजन बचा वो सिर्फ और सिर्फ सॉलिड बचेगा, और ये सॉलिड जो होता है वो आ जाता है मलाशय में, और मलाशय में मल के रूप में संचित रहता है और समय समय पर मल द्वार के द्वारा शरीर से बाहर निष्कासित कर देता है। तो ये रहा पूरा मनुष्य में जो pachan tantra की जो प्रक्रिया होती है, पाचन की जो प्रक्रिया होती है और पाचन से संबंधित जितने भी अंग हैं उन सभी के बारे में ब्रीफ डिस्क्रिप्शन। उम्मीद करते हैं कि मैंने इसमें जो भी चीज़ें बताई हैं वो आपको समझ में आया होगा। ये दो पार्ट में मैंने पिछले पार्ट में भी बताया और इस पार्ट में भी दोनों को एक, एक साथ मर्ज करके भी मैं एक एडिशनल वीडियो इसमें अपलोड कर दूंगा, तो आप दोनों को देख लीजिएगा। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।